त्रिपुरा में लगातार हो रही मूसलाधार बारिश की वजह से कई जिलों में बाढ़ जैसे हालात पैदा हो गए। नदियाँ उफान पर हैं, चारों तरफ तबाही का मंजर है। बारिश, बाढ़ और भूस्खलन की वजह से अलग अलग हादसों में करीब सात लोगों की जान जा चुकी है और कई लोग लापता हैं। बता, आपको ये बता दें कि कई गांव जो हैं वो बाढ़ के पानी में डूब गए हैं। लोगों को सुरक्षित स्थानों तक पहुंचाया जा रहा है। NDRF समेत 200 बचाव दल के जो कर्मी हैं वो इस पूरे राहत कार्य में जुटे हुए हैं। मौसम विभाग की माने तो अगले कुछ दिन बारिश से राहत मिलने की संभावना नहीं है। मौसम विभाग ने कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। एहतियातन राज्य सरकार ने कल तक सभी स्कूलों की छुट्टी का फैसला भी किया है। त्रिपुरा में सामान्य से 1200 प्रतिशत ज्यादा बारिश हुई है।
पिछले कुछ दिनों से उत्तर पूर्व में भारी बारिश हो रही है क्योंकि बे ऑफ बंगाल में जो डिप्रेशन हुआ है इसके कारण उत्तर पूर्व में आ, आ, सभी राज्यों में बारिश हो रही है, मगर सबसे ज़्यादा प्रभावित है त्रिपुरा, जहां पे कि पिछले दो दिनों में बहुत ज़्यादा बारिश होने के कारण कल से flash flood हो गए हैं और ये flash flood कुछ इलाकों में बहुत ही जो परिस्थिति अभी है बहुत ही नाजुक बनी हुई है। कल से ही राज्य सरकार ने 200 टीम राज्य के जो आठ ज़िले हैं वहाँ पे इवैक्यूएशन के लिए लगा दिया गया है। NDRF को त्रिपुरा में लगाया गया है। इसके साथ स्टेट फोर्सेस हैं, स्टेट डिजास्टर रिस्पांस टीम है। अब तक सात लोगों की मरने की खबर है, दो से तीन लोग अभी भी मिसिंग है वैसी खबर आ रही है। और इसके साथ साथ लगभग छः हज़ार लोगों को रिलीफ कैंप में लाया गया है। राज्य में 180 से भी ज़्यादा रिलीफ कैंप खोले गए हैं और राज्य सरकार इसको पूरी परिस्थिति को मॉनिटर कर, कर रही है। राज्य के मुख्यमंत्री ने कल रिव्यू मीटिंग किया है और अभी जो खबर आ रही है सुबह की कि बारिश थोड़ा धीमा हुआ है, मगर कुछ इलाकों में पानी अभी भी बढ़ रहा है। जो नदियां हैं वहां पे त्रिपुरा में उनमें भी पानी बहुत ज़्यादा भर चुका है। तो इसके कारण रेड अलर्ट जारी किया गया है साउथ त्रिपुरा ज़िले में और बाकी जो सात ज़िले हैं वहाँ पे ऑरेंज अलर्ट है। और राज्य सरकार का ये कहना है कि जब परिस्थिति नियंत्रण में ज़रूर है, मगर जो चैलेंज सामने है वो ज़रूर कठिनाई है और इसीलिए 200 से भी ज़्यादा टीम अब फील्ड में है। और इसके साथ साथ बहुत इलाकों में जो पावर सप्लाई है वो डिसरप्ट हुई है। नेशनल हाईवे जो कि असम को त्रिपुरा से जोड़ता है और त्रिपुरा का लाइफलाइन है वो प्रभावित हुआ है। बहुत जगह नेशनल हाईवे में जल भरा हुआ है। तो पूरा जो मामला, जो परिस्थिति अभी त्रिपुरा में है वो ज़रूर नाजुक बनी हुई है, मगर सरकार का ये कहना है कि परिस्थिति के ऊपर वो आँख रख रहे हैं और जहां जहां पे रेस्क्यू ऑपरेशन जरूरी है वो वहां पे चलाया जा रहा है।